नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अमित यादव आपके अपने चैनल घर पर पाठशाला में दोस्तों स्वागत करता हूं। ITBP TRADEMAN की भर्ती 2017 के अंदर निकली थी, जिसकी 303 आपकी पोस्ट थी। एग्ज़ाम हो चुका है, चार साल पूरे होने को इस भर्ती को, लेकिन फिर भी आईटीबीपी जो रिटर्न एग्ज़ाम हुआ था दो महीने हो चुके हैं, जारी नहीं कर रहा है। क्यों नहीं कर रहा है, इसके पीछे कारण है, हम कोई भी नोटिफिकेशन उन्होंने नहीं दिया है, लेकिन हम यही सोच रहे हैं कि कोविड के कारण वो लेट हो रहा है। लेकिन कल भी परसों भी रिजल्ट आया है जो एसएसबी हेड कांस्टेबल का, उन्होंने भी रिजल्ट जारी किया है। तो आईटीबीपी को क्या दिक्कत है, उनको ये भी पता है कि कितने कैंडिडेट बेसब्री से इंतज़ार करे हैं, चार साल हो गए हैं इनको, तो जल्दी से इस भर्ती को कंप्लीट कर देना चाहिए, क्योंकि ये वाली भर्ती ही चल रही है 2017 की, और इसके बाद की 2018 वाली वो जो भर्ती ड्राइवर वाली, ये दो भर्ती आपकी पेंडिंग है, बाकी सभी भर्तियाँ कंप्लीट हो चुकी हैं आईटीबीपी की। ठीक है, बाकी जो एनिमल ट्रांसपोर्ट की थी उनकी भी ज्वाइनिंग आ चुकी है, सोलह छः को उनको जो है सोलह जून तक आपको जो है वहाँ पे ज्वाइनिंग करना है। इनकी जब आपका सोलह पाँच तक उनको, सोलह छः तक उनको ज्वाइनिंग करना है, यानी कि जब भी आपको लेटर मिल जाता है ज्वाइनिंग का, उसमें ये दे रखा होता है कि आपको इस तारीख तक ज्वाइन करना है, तो आपको लेटर मिलते ही चाहे अगले दिन आप वहाँ पे ज्वाइनिंग कर सकते हैं। आप जिस दिन आप रिपोर्ट करेंगे उस दिन की आपसे सैलरी जो है स्टार्ट हो जाएगी। रिज़ल्ट के बारे में कोई अपडेट, रिज़ल्ट के बारे में अभी तक फ़िलहाल भी कोई अपडेट नहीं है। मैंने कल दो दिन लगातार उनके पास में कॉल किया है, हेल्पलाइन नंबर पे भी उन्होंने उठाया है, कल भी कॉल मैंने सुबह मॉर्निंग में किया था, उठाया उन्होंने, लेकिन वो यही नाम ले रहे हैं कि पंद्रह बीस दिन में आ जाएगा, आप वेबसाइट देखते रहिए। मैंने आपको पहले बताया उनको कुछ भी नॉलेज नहीं होती है, वो आपको यही बोलेंगे। अगर आप दस दिन के बाद में कॉल करोगे तब भी यही बोलेंगे कि पंद्रह से बीस दिन के अंदर आ जाएगा, आप वेबसाइट को चेक करते रहिए। तो रिज़ल्ट मेरे हिसाब से इस महीने या पाँच जून के आसपास तक आ जाना चाहिए, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। लिस्ट आपकी बिल्कुल तैयार है, लिस्ट मैंने डिपार्टमेंट से पता कर लिया था, लिस्ट आप बिल्कुल तैयार हो चुकी है। और वैकेंसी के बारे में कोई भी अपडेट नहीं है, कितनी वैकेंसी बढ़ी है, कितना हो चुका है, हज़ार आपकी वैकेंसी हुई है या बारह सौ वैकेंसी हुई है, लेकिन काफ़ी कैंडिडेट बोल भी रहे हैं या बहुत सारे वीडियो भी यूट्यूब के ऊपर बन रहे हैं कि जितना भर्ती लेट हो रही है उतना वैकेंसी आपकी बढ़ रही है। तो ये बातें सभी गलत हैं, यानी कि जितनी वैकेंसी उनको बढ़ानी है उनको बढ़ा देगा। ये नहीं कि आपकी दो मंथ आपकी भर्ती लेट हो गई तो दो मंथ की और वैकेंसी वहाँ पे बढ़ जाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये आईटीबीपी के ऊपर डिपेंड करता है कि कितनी वैकेंसी यहाँ पे बढ़ाएगा और भर्ती कब तक कंप्लीट हो जाएगी। अगर वो दस जून से पहले पहले आपका जो है दस जून से पहले आपका मैं जो है रिजल्ट अनाउंस कर देता है आईटीबीपी, तो आपके जून के एंड में या जुलाई के फर्स्ट में क्या आपके मेडिकल हो जाएंगे, अगस्त में आपका रीमेडिकल हो जाएगा और सितंबर में आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगी। यानी कि अगर आपका जून में रिजल्ट जारी करता है तब आपको जाके अगस्त के एंड में आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगी।
ठीक है, अगर उसके अंदर और लेट होता है तो फिर आपके भर्ती जो प्रोसेस मैंने आपको बताया है कि रिजल्ट जारी होने के बाद में दो से ढाई महीने का आपको टाइम मिलेगा ज्वाइनिंग के लिए। आप ये देख सकते हैं जो एनिमल ट्रांसपोर्ट वाली है, कब उनका मेडिकल हुआ था। नवंबर में उनका रिजल्ट आया था और नवंबर में जाके उनका मेडिकल वगैरह हुआ तो और कितने मंथ आपके बीत चुके हैं। क्योंकि जिन कैंडिडेट का मेडिकल में पॉइंट बनेगा उनको चालीस से पचास दिन का जो है टाइमिंग दिया जाता है दो महीने के लिए, पैंतालीस दिन का, कि अपना वो री मेडिकल वहाँ वाप में वापस आके वहाँ पर करवा सकते हैं, उनको अपील दी जाती है। तो यानी कि पैंतालीस दिन का टाइमिंग दिया जाता है, उसके बाद में लिस्ट तैयार होती है, उसके बाद में फिर सारी ज्वाइनिंग की प्रोसेस होती है। तो कम से कम मेरे हिसाब से अगर जल्दी से जल्दी आईटीपी करेगा तो रिजल्ट के दो महीने तो आराम से आप ज्वाइनिंग को आपका वेट करना पड़ेगा, यानी कि दो से ढाई मंथ का तो आपको टाइम लगेगा। तो आप सोच सकते हैं कि कितना भर्ती यहाँ पे लेट हो सकता है अगर वो जल्दी ही रिजल्ट निकालेंगे तो। अगर रिजल्ट ही वो जारी नहीं करेंगे, जितना लेट करें तो भर्ती तो फिर लेट हो ही रही है। ठीक है, और अगर आपके पास में कोई अपडेट है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और मैं दूसरी बात बता दूं कि बहुत सारे कैंडिडेट बोल रहे थे कि 25 तारीख को रिजल्ट आएगा, ऐसा कुछ आएगा, तो 25 भी आने वाली है। रिजल्ट आ जाए तो अच्छी बात है, वरना जितने साल हमने इंतज़ार किया है कुछ महीने हम और इंतज़ार कर लेंगे। लेकिन अब ये नहीं कि आपको महीना दो महीने इंतज़ार करना पड़ेगा, ये है कि रिजल्ट में पाँच से दस दिन का लेट हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं होगा। ये नहीं कि आपका जुलाई में अगस्त में आएगा, बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं अब तो सितंबर में आएगा या जून के एंड में आएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा दस जून से पहले आपका सौ परसेंट रिजल्ट आ जाएगा, ये मैं गारंटी देता हूँ। ठीक है दोस्तों, आज के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत और जय हरियाणा।